नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका UPSC 360 में। आज हम लोग देख लेते हैं magnetic anomaly concept. Magnetic anomaly ये होता क्या है। पहले बात तो ये प्रोपाउंड जो किया गया था ना, वो वाइन और मैथ्यू जी के द्वारा किया गया था। कब किया गया था? जब seafloor spreading का जो कॉन्सेप्ट आया था उसके बाद बेसिकली इन्होंने एक, एक एक्सपीडिशन कैरी आउट किया जहां पर इन्होंने एक लॉन्ग रेंज में you know datas collect किए that sea flows में जो है मैग्नेटिज्म कैसा कैसा अकर कर रहा है। तो इन्होंने एक पैटर्न देखा है ना, इन्होंने पैटर्न देखा दैट देखो भैया जहां पर सोचो यहां पर ये अगर राइजिंग लिंग ऑफ मैग्मा है तो इस रीजन में जो है ना, इस रीजन में और इस रीजन में आपका जाके मैग्नेटिक बिहेवियर बिल्कुल सेम है, ठीक है। फिर इसके ये वाले रीजन में और ये वाले रीजन में मैग्नेटिक बिहेवियर बिल्कुल सेम है। फिर ये वाले रीजन में और ये वाले रीजन में मैग्नेटिक बिहेवियर बिल्कुल सेम है। फिर ये वाले रीजन में और ये वाले रीजन में मैग्नेटिक बिहेवियर बिल्कुल सेम है। मतलब ध्यान दीजिए, यहाँ से जैसे दूर जा रहा है, जा, जा रहा है ना, वैसे ही मैग्नेटिक बिहेवियर में जो चेंजेस आ रहे हैं, जैसे पहला पोर्शन में दोनों में जो मैग्नेटिक बिहेवियर बिल्कुल सेम है। मैग्नेटिक बिहेवियर कैसे? जैसे सोचो, अब देखो ये seafloor spreading ऐसा तो नहीं ना दैट आज ही इतना अचानक से इतना दूर सी फ्लोर स्प्रेड हो गया, नहीं, ऐसा नहीं होता है। धीरे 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 होता रहता है, है ना, ग्रेजुअल फेज में। तो क्या होता है ना दैट जैसे सोचो यहाँ से यहाँ तक फॉर्मेशन होते हुए बहुत साल लग जाता है, इतना छोटा रीजन फॉर्मेशन होता हुआ बहुत साल लग जाता है। तो क्या होता है ना दैट इस रीजन में जो मैग्नेटिक बिहेवियर है ना, वो उस टाइप का मैग्नेटिक बिहेवियर दिखाता है दैट जब भी वो रीजन फॉर्म हुआ था ना और उस समय का धरती में जियोमैग्नेटिज्म कैसा एग्जिस्ट कर रहा था। ये जियोमैग्नेटिज्म में हम लोगों ने पढ़ा था ना दैट मैग्नेटिक पोल्स अलग अलग होते हैं, राइट, ज्योग्राफिक पोल अलग अलग होते हैं, मैग्नेटिक पोल्स अलग अलग होते हैं। हमने ये भी डिस्कस किया था दैट मैग्नेटिक पोल्स जो है वो चेंज होते रहते हैं, है ना। तो देखो चेंज होते रहते हैं ना, वही कॉन्सेप्ट मैं यहाँ पर इंक्लूड किया हूँ दैट जब मैग्नेटिक कॉन्सेप्ट चेंज होते हैं, सोचो आज नॉर्थ पोल इधर है, मैग्नेटिक नॉर्थ पोल, कल कोई और साउथ पोल इधर है, राइट। तो इस ये, ये वाला पोर्शन जब फॉर्म हुआ होगा तब शायद ऐसा हुआ है, राइट। अब जब ये वाला पोर्शन दूसरा वाला पोर्शन जब फॉर्म हुआ होगा तब शायद ये रिवर्स हो गया होगा, राइट। तो यहाँ पर भी जो रॉक्स के कैरेक्टरिस्टिक्स में जो हमें देखने को मिल रहा है वो रिवर्सल पोलैरिटी देखने को मिलेगा, समझ रहे हो बात। तो यही चीज जो है वाइन एंड मैथ्यू जी के द्वारा ये स्टडी किया गया दैट देखो भैया मैग्नेटिज्म जो है ना अर्थ का, वो पास्ट कैरेक्टरिस्टिक के ऊपर ही डिपेंड करता है और उसी के आधार पर जो है हम इन्होंने जो I mean sea floor spreading को हम लोग कंफर्म कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि सी फ्लोर जब स्प्रेड होता है तो अलग-अलग रीजन में जो है ये नीचे से जो है ना अर्थ के नीचे से वो मिनरल्स निकलते हैं और वो मिनरल्स जो है या फिर बहुत समय मैग्नेटिक एलिमेंट्स भी जो है वो उस समय के है ना, मैग्नेटिक बिहेवियर को इनहेरिट कर लेते हैं। और वही चीज हमें दिखता है through this magnetic anomaly concept, जहां पर हमें पीरियोडिक रिवर्सल देखने को मिलता है ऑफ द मैग्नेटिक पोल, और इस फिनोमेना को हम लोग मैग्नेटिक रिवर्सल भी कहते हैं और पोलर वॉन्डरिंग भी कहते हैं। जहां पे क्या होता है दैट कुछ कुछ जो मिनरल्स होते हैं ना, जो कि रॉक्स में निकलते हैं बेसिकली यहाँ से आपका जाके कन्वेक्टिव करंट के आधार, आई मीन थ्रू, तो they lock in and record the direction and intensity of the magnetic field when they formed. मतलब जब भी वो फॉर्म होते हैं तो उस समय का मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन, उस समय का मैग्नेटिक फील्ड का इंटेंसिटी किस डायरेक्शन में है, वो चीज रिकॉर्ड कर लिया जाता है थ्रू दिस कॉन्सेप्ट। इस कॉन्सेप्ट में बेसिकली हम लोग ऑब्जर्व करते हैं the periods of normal polarity and reverse polarity. मतलब सोचो ये वाला पोर्शन अगर नॉर्मल पोलैरिटी हुआ, यहाँ पर रिवर्स पोलैरिटी, फिर ये नॉर्मल पोलैरिटी रिवर्स, फिर इधर होगा रिवर्स पोलैरिटी, ठीक है। तो ये चीज हम लोगों ने समझ गया। और हाँ, ये भी तो पता ही है, ये तो हम लोगों ने खैर अभी बता ही दिया डिस्कस करके। Rocks are formed when there is underwater volcanic activities. Of course भाई यहाँ से क्योंकि राइजिंग लिम्ब होता है बेसिकली थर्मल कन्वेक्टिव करंट का। देखो ये सारे जो थ्योरीज है ना ये आपस में इंक्लूडेड है। थर्मल कन्वेक्टिव करंट ले लो, seafloor spreading ले लो, या फिर मैग्नेटिक एनोमली या फिर paleomagnetism जो भी ले लो, है ना। तो इन थ्योरीज को ही जो है बेसिकली मिलाकर आपका जाके you know continental drift theory बनाया गया है, ठीक है। तो इन थ्योरीज को हम लोग क्लियरली उसमें पढ़ेंगे ऑफ कोर्स, मतलब उसी का ये कॉन्स्टिट्यूएंट है और वही चीज़ हम लोगों ने यहाँ पर भी पढ़ रहे हैं। तो rocks are formed under this under I mean वही चीज़ है भाई that rocks formed from this under water volcanic activities were mainly basalt, which is low in silica content, iron, rich in iron content and they are volcanic rock, जिसके कारण ओशनिक फ्लोज बनते हैं। Basalt contains magnetic minerals and as the rocks is solidifying, these minerals align themselves in the direction of magnetic field, ठीक है। जैसे ये अगर इस डायरेक्शन में है तो ये इस डायरेक्शन में है, क्यों? क्योंकि ये जब फॉर्मेशन हुआ था तब शायद मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन कुछ ऐसा एग्जिस्ट किया होगा, समझ रहे बात। तो वही चीज इस थ्योरी के द्वारा एक्सप्लेन किया गया। आशा करता हूँ ये भी आपको समझ में गया होगा। एनीवेज ये पूरा पूरा Geomorphology का जो है पूरा पीडीएफ ही आपको मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक इसका दिया हुआ है, तो अगर आप चाहे तो वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो this is all about the discussion that we had for this very class. मिलते हैं मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट क्लास में। Till then bye bye, take care and thank you for listening to the whole video. Thank you very much.